कोई आज़ाद पंछी अगर पिंजरे में बंद कर दिया जाए और शुरू में तो वो फड़फड़ाता है, बेचैनी दिखाता है, उदास भी होता है, लेकिन लंबे समय तक पिंजरे में बंद रह करके वो उसे ही अपनी नियति समझ लेता है, उसी को अपनी जीवन शैली मान लेता है। और स्थिति ये आ जाती है कि अगर हम उसको मुक्त कर भी दें तो वो पिंजरे के दरवाजे से बाहर निकलता है, थोड़ा सा पंख फड़फड़ाने की कोशिश करता है और थोड़ी देर बाद पिंजरे की ऊपर ही कुछ देर बैठ करके वो फिर से उसी पिंजरे में घुस जाता है। ये उदाहरण मैं अपने बारे में दे रहा हूँ। हम इतनी बड़ी शौर्य की कहानी, इतना बड़ा राष्ट्र, इतनी बड़ी सांस्कृतिक, आध्यात्मिक, वैज्ञानिक, साहित्यिक धरोहर के स्वामी, इतना होते हुए भी कई शताब्दियों तक गुलाम रहने की वजह से हम अपनी संस्कृति को भूल गए, या कहिए कि उस संस्कृति को भुलाने वाले कामयाब हो गए कि वो हमें अपने स्वरूप से विमुख कर गए। उसका परिणाम कुछ भी हो, लेकिन एक बहुत अच्छा परिणाम मिला। कहते हैं कि जब बहुत ज़्यादा दबाया जाता है किसी को तो क्रांति पैदा होती है, विद्रोह पैदा होता है, और वो हुआ। जो पीढ़ियाँ शताब्दियों तक गुलाम रही, उनकी आत्मा भी जगी और एक ऐसा संग्राम लड़ा गया जिसमें आपके मेरे असंख्य पूर्वजों ने अपने प्राणों की आहुति दी और देश आज़ाद हो गया। लेकिन गुलामी के दौर में जो व्यवहार हमारी घुट्टी में घुल गया, हम अभी उससे उबर नहीं पा रहे हैं। आज़ाद तो हम हो गए हैं क्योंकि वो हमारे पूर्वजों के बलिदान की वजह से हुआ, लेकिन अभी हम उस आज़ादी की रक्षा के लिए, अपनी संस्कृति की पुनरावृत्ति के लिए, अपनी ताकत को दोबारा से पहचानने के लिए, अपनी विशेषता को अच्छे से जानने के लिए कोई कोशिश नहीं कर रहे हैं।
हम जो ब्रिटिश हुकूमत ने हमारे लिए चीज़ें चला दी, चाहे वो शिक्षा की पद्धति हो, चाहे वो पर्वों की पद्धति हो, हम उनको ही मानते चले आ रहे हैं। ये बात सच है कि पर्व कहीं भी है, माहौल अच्छा बनता है। चाहे किसी मुस्लिम भाई की शादी हो रही हो, चाहे किसी हिंदू परिवार में हो रही हो, चाहे किसी के यहाँ कोई त्यौहार मनाया जा रहा हो, हर त्यौहार एक संदेश देता है, खूबसूरती देता है और मन में कुछ अच्छा सा लगता है। फूल कोई भी है, खिला हुआ देख करके मन को खुशी होती ही है, लेकिन अपने हाथ से लगाए हुए पौधे पर जब फूल आता है तो फूल नहीं झूमता, आप झूमते हैं। इसी तरह से नववर्ष की बात है। अब सारे सरकारी दस्तावेज, सारे सरकारी व्यवस्थाएं, पढ़ाई के सत्र, हिसाब के महीने, सब कुछ ईसवी सन में हैं, क्योंकि हमारे ऊपर जब ब्रिटिशर्स की हुकूमत रही तो ईसवी सन लागू हो गया। लेकिन हमें जानना चाहिए कि यह सन व्यवस्था के दृष्टिकोण से हमने स्वीकार किया हुआ है, लेकिन संस्कार में ये हमारा नया साल नहीं है। हमारे नए साल में तो संवत्सर जब आता है तो बसंत होता है, प्रकृति उत्साह देती है, नाचने गाने को मन करता है, रास होता है। जो सूखे पेड़ खड़े हैं ठूठ, उनमें भी अंकुरण हो जाता है, नए फूल नए पत्तियां आती हैं, नई फसलें आती हैं। इस पर्व पर ठिठुरन है, सिकुड़न है, नाचने के लिए भी ज़बरदस्ती कुछ चीज़ों का सहारा लेना पड़ता है। कितना अजीब बात है कि हम ईसाई भाई इस पर्व को मनाएं, बड़ी खुशी की बात है। ब्रिटिशर्स इसको मनाएं, खुशी की बात है। हम भी उनकी खुशी में शामिल हों, उनको बधाई दें, ये बहुत ज़रूरी और बहुत अच्छा है। लेकिन हम अपने को भूलें, ये कहीं शोभनीय नहीं है।
नया वर्ष जब शुरू होता है तो कुछ नए संकल्प होने चाहिए। हम इस वर्ष को भी धन्य बना सकते हैं अगर हम ये सोचें कि केवल हो हल्लड़ नहीं करना है, केवल शराब पी करके शोर नहीं मचाना है, केवल पटाखे धमाके करके विवेकहीन कार्य नहीं करना है, बल्कि जो साल 2020 बीता है उसका सिंहावलोकन करना आज के दिन, और पहली तारीख से क्या कुछ करना है, क्या कुछ नए फैसले पिछले साल के परिप्रेक्ष्य में हमने तय किए हैं, उनका लक्ष्य निर्धारित करके हम कैसे जिएंगे आगे, ये लक्ष्य बनाने हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये ईस्वी सन भी हमारे लिए बहुत मांगलिक हो सकता है। वर्ष किसी का हो, पर्व किसी का हो, हमारा एक बहुत प्यारा बगीचा है ये देश। हम खुशी को साझा करते हैं, हम एक दूसरे के दुख दर्द को साझा करते हैं और समृद्धि हमारी सामूहिक बढ़ती है। इसी चीज़ को दृष्टिगत रखते हुए हम लाभान्वित होते हैं, समाज लाभान्वित होता है।